हाय एवरीवन, adenomyosis आपको पता है ना क्या है? क्योंकि मैं इस पे दो तीन वीडियोस बना चुकी हूँ। Endometriosis सब लोग समझते हैं, adenomyosis के पेशेंट्स कम होते हैं और adenomyosis आजकल लेटली मैंने देखा है बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। ठीक है, वैसे पेशेंट्स कम होते हैं क्योंकि endometriosis ज़्यादा कॉमन है, ज़्यादा कॉमनली यूज्ड नाम है, बट अभी लेटली adenomyosis इतना ज़्यादा देखने को मिल रहा है। और adenomyosis क्या है? बेसिकली ये उसी का ट्विन है। Endometriosis यानी कि पूरी बॉडी में, आपके पूरे पेट में यूट्रस के अंदर की लाइनिंग फैली हुई है, चाहे वो यूट्रस के जस्ट बाहर हो, ट्यूब्स पे हो, ओवरी पे हो, या आसपास के पेरिटोनियम पे हो, या थोड़ा सा ऊपर पेट में कहीं हो, लिवर रिवर पे या इंटेस्टाइन्स पे। Adenomyosis मतलब कि यूट्रस के अंदर ही adenomyosis हो रहा है। इसका क्या मतलब है? यूट्रस के अंदर लाइनिंग होती है जो कि दो तरह की होती है, एक लाइनिंग दूसरी लाइनिंग के अंदर घुस जाती है तो वो बन जाता है adenomyosis, मतलब कि endometriosis का ये दूसरा पार्ट। ठीक है, तो एंड तक जरूर सुनिएगा क्योंकि इसके क्या सिम्टम्स होते हैं, कैसे पता चलता है, कैसे diagnosis बनती है, treatment क्या होता है, आपके लिए जानना बहुत जरूरी है। तो जैसे कि मैंने बताया, यूट्रस की तीन लाइनिंग होती है। बाहर की जो लाइनिंग होती है उसको हम सेरोसल लेयर बोलते हैं, उसके अंदर आता है उसका मेन मोटी वाली लेयर यानी कि मसल। अब आपको पता है इतना सा यूट्रस इतना बड़ा हो जाता है pregnancy के समय, यानी कि सात सेंटीमीटर का यूट्रस पैंतीस चालीस सेंटीमीटर का हो जाता है जब बच्चा होने वाला होता है। तो बॉडी ऐसी बनाई है भगवान ने, एक बड़ा ही मिराकुलस एक ऑर्गन बनाया जो इतना बड़ा होके वापस इतना छोटा सा हो जाता है। तो इसकी मसल्स बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं। तो सबसे थिक लेयर तो मसल होती है, उसके जस्ट बाद आता है एंडोमेट्रियम। एंडोमेट्रियम यानी कि वो लाइनिंग जो कि हर पीरियड में बाहर निकलती है, झड़ती है, वापस नई बनती है। और पीरियड अगर नहीं आ रहा है मतलब कि पेशेंट pregnant हो गई, तो ये अंदर जो बच्चा पनप रहा है उसको पोषण देती है, उसको खाना देती है। ठीक है, जब ये एंडोमेट्रियल लेयर जो कि नॉर्मली सात दस मिलीमीटर बारह मिलीमीटर तक की होती है, यानी कि just one centimetre to one point two centimetre, जब ये कुछ पार्ट्स इसके मायोमेट्रियम यानी कि मसल वाली लेयर में घुस जाते हैं, उसको बोलते हैं adenomyosis. यानी कि ये जो एंडोमेट्रियल लाइनिंग है, जहां ये होगी वहां पर ये ब्लीड करेगी। तो जब आपको पीरियड आता है तो जहां जहां एंडोमेट्रियम है वहां वहां आपको ब्लीडिंग होगी। अभी एंडोमेट्रियम अगर पेट के अंदर है यानी कि यूट्रस के बाहर है तो वहां ब्लीड करेगा, जिस वजह से आपको पेन होता है, आपको एडिशंस बनते हैं, आपकी ट्यूब बंद हो जाती है, आपकी ओवरी के अंदर चॉकलेट सिस्ट बन जाती है और ब्लड भर जाता है जो कि आगे जाके पेन करता है, ओवरी को डिस्ट्रॉय करता है। यूट्रस के अंदर अगर मस्कुलर लेयर के अंदर ये एंडोमेट्रियल लेयर घुस गई तो वहां ब्लड करेगी यानी कि ब्लीडिंग होगी, वहां पर पेन होगा। अब आपको सिम्टम्स क्या होंगे? पहली बात तो आपको यूट्रस थोड़ा बड़ा हो जाएगा, नॉर्मल साइज से थोड़ा बड़ा हो जाएगा। ठीक है, आपको periods के समय बहुत पेन होगा। पेन क्यों होगा? क्योंकि आपके जो मसल्स हैं जो कॉन्ट्रैक्ट करती हैं periods के समय, उसके अंदर ब्लड आ गया है, तो ब्लड आने की वजह से वो गंदी तरीके से कॉन्ट्रैक्ट करेंगी, इस वजह से एडिशंस होंगे और आपको पेन बहुत ज़्यादा होगा। मोर ओवर बहुत सारे पेशेंट्स बोलते हैं उनको हैवी periods आते हैं। हैवी periods का भी रीजन यही है कि ईस्ट्रोजन हाई है बॉडी में, एंडोमेट्रियम की लेयर भी बढ़ी हुई है, तो जब भी आपको पीरियड आएगा तो हैवी होगा और पेनफुल होगा। इंटरकोर्स भी पेनफुल रहता है। क्यों? क्योंकि आपको adenomyosis तो है ही, यूट्रस आपका हैवी हो ही चुका है, साथ में endometriosis आपके यूट्रस के बाहर भी कहीं ना कहीं होगी, तो जब भी इंटरकोर्स होगा तब तक वहां पर पेन होगा।
चौथी चीज़, आपको पेल्विक पेन यानी कि नीचे की तरफ पेन हमेशा ही रहेगा, लोअर बैक एक रहेगा। कारण ये है कि यूट्रस आपका हैवी हो चुका है, तो सिर्फ periods के समय नहीं, अंदर डिजीज बन रही है, अंदर ब्लड सप्लाई बढ़ रही है, तो आपको हमेशा एक नीचे भारीपन, एक पेन रहेगा जो कि periods के समय बढ़ जाएगा। अब diagnosis कैसे बनती है? डेफिनेटली अल्ट्रासाउंड में ही सबसे पहले पता चलता है। कई बार doctor आपको एग्जामिन करके, आपके सिम्टम्स सुन के, आपकी एज देख के, नॉर्मली 40 के बाद ही होता है, तो आपको एक प्रिजम्पटिव diagnosis doctor दे देते हैं कि शायद आपको ये प्रॉब्लम है, ठीक है। सोनोग्राफी में जो पता चलता है वो इतना 100% नहीं होता। अगर आपको सही में diagnosis बनानी है, आपके doctor को चाहिए कि भाई मेरे को प्रॉपर diagnosis पता चले, तो फिर वो आपको एमआरआई लिख के देंगे। एमआरआई में प्रॉपरली दिखता है कि यूट्रस के अंदर की जो लेयर्स हैं, मायोमेट्रियम, endometrium, बाहर की सिरोसल लेयर, उसके बीच में क्या भर गया है, बीच की लेयर्स की थिकनेस कितनी है, ब्लड सही में आ रहा है कि नहीं, एंडोमेट्रियल ग्लैंड्स हैं, एंडोमेट्रियल स्ट्रोमा है, ये सारे मेडिकल टर्म्स हैं। लेकिन ये सारी चीज़ें एमआरआई में क्लियर होती हैं कि सही में endometriosis है या सिंपल यूट्रस बल्कि हो गया। क्योंकि यूट्रस के मसल्स के अंदर कई बार लेक्स बन जाती हैं, कई बार और भी बीमारियां होती हैं जो adenomyosis जैसी दिखती है, ठीक है। तो ये हो गया तरीका डायग्नोज करने का। आज ही मेरे पास ओपीडी में दो पेशेंट्स आए थे। एक की एज थी 28, 28 की एज पे उसको adenomyosis है और उसके ऑलरेडी बच्चे हो चुके हैं, फैमिली उसकी कंप्लीट है, बट क्या 28 की एज सही है surgery करने के लिए? ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन है, राइट। उसको बहुत ज़्यादा adenomyosis है, बहुत ज़्यादा पेन है। एक पेशेंट 45 की है, 45 के पेशेंट में हम आराम से यूट्रस निकाल सकते हैं। तो बेसिकली अगर आप इसका treatment पूछें तो मैं पहले भी बता चुकी हूँ, इसका मेन treatment है कि ओवरीज निकाल दी जाए। ओवरीज निकालेंगे तो अंदर हार्मोन्स खत्म होंगे, तो अंदर endometriosis खत्म होगी और जो यूट्रस आपको इतना पेन दे रहा है, इतनी ब्लीडिंग करवा रहा है, उस यूट्रस को निकाल दिया जाए। तो अगर सिर्फ adenomyosis है तो यूट्रस निकाल देना चाहिए, जिससे कि अंदर के जो periods है वो बंद हो जाएं और आपका पेन खत्म हो जाए। अगर साथ में endometriosis भी है, यानी कि पेट के अंदर और भी बहुत सारी जगह एंडोमेट्रियल इम्प्लांट्स हैं, तो फिर ओवरी भी निकालनी पड़ती है। बट ये नॉर्मली हम तब करते हैं जब पेशेंट 35-40 के अबव होती है। ये भी मैं बहुत जल्दी बता रही हूँ, नॉर्मली 50-55 पे करना चाहिए, बट अगर पेशेंट को प्रॉब्लम है, फैमिली कंप्लीट हो गई है, तो 35-40 के बाद कर सकते हैं। अब ये जो 28 ईयर ओल्ड पेशेंट है, इसका क्या करें? Pain relievers, right, pain killers देंगे, एनाल्जेसिक्स देंगे। आप पेन किलर्स में आप क्या ले सकते हैं? आप निमोसोलाइड ले सकते हैं, आप पैरासिटामोल ले सकते हैं, आप डाइक्लोफेनाक ले सकते हैं। सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग डाइक्लोफेनाक होता है। बहुत ज़्यादा पेन हो तो फिर आप कोई मॉर्फिन जो डेरिवेटिव्स होते हैं जैसे ट्रामाडोल वगैरह, ये सब सारी टैबलेट्स मेडिकल में अवेलेबल होती हैं, doctor के प्रिस्क्रिप्शन पे मिल जाती है। आप periods के समय जो एंटीस्पाज्मोडिक्स आती हैं, जो आके आपके प्रोस्टाग्लैंडिन्स को कम करती हैं, जैसे बहुत ही फेमस एक दवाई है मेफ्टाल स्पास, सालों से चली आ रही है, ये आप ले सकते हैं। हार्मोनल treatment अगर दिया जाए कि भाई हमको surgery नहीं करानी है, तो हार्मोन्स के लिए आप पिल्स ले सकते हैं। 21 डेज की जो पिल्स आती है वो आपके ओवुलेशन को कम करती है, एक तरह से ओवुलेशन खत्म कर देती है। तो आपकी मेंस्ट्रुअल साइकिल जब पूरी डिसरप्ट हो जाएगी, बाहर से एक्सटर्नली आप ईस्ट्रोजन प्रोजेस्टेरोन का कॉम्बिनेशन लेंगे, मेंस्ट्रुअल साइकिल बंद हो जाएगी, तो अंदर जाके जो आपकी endometrium lining है वो भी सूखनी शुरू हो जाएगी, periods कम आएंगे तो पेन कम होगा। लेकिन 21 डेज की पिल्स कब तक लोगे? 10 साल ले ली आपने, 12 साल ले ली, 5 साल 6 साल लेने के बाद आप खुद ही परेशान हो जाएंगे। लोग तो 2 साल में परेशान हो जाते हैं। हालांकि 5-6 साल तक आप ले सकते हैं अगर आप सब कुछ चेकअप करा रहे हो कि भाई पिल्स की वजह से आपको और कोई प्रॉब्लम तो नहीं हो रही, क्योंकि हार्मोन्स हैं, कहीं ऐसा ना हो यूट्रस की सर्विक्स के ऊपर कैंसर हो जाए, ब्रेस्ट में कोई प्रॉब्लम आ जाए, तो ये ले सकते हैं, बट कब तक? या फिर सिर्फ प्लेन प्रोजेस्ट्रॉन आया है, प्लेन प्रोजेस्ट्रॉन डाइनोजेस्ट इसके लिए लाइसेंस्ड है कि endometriosis को कम करता है, बट वही है कि पिल्स आप कब तक लोगे, उसको लेने के बाद भी अगर फर्क नहीं पड़ा तो क्या करोगे? एक और treatment आया हार्मोनल treatment, जो कि आज मैंने उस पेशेंट को सजेस्ट भी करा है, वो है मिरेना कॉइल। मिरेना कॉइल यानी कि एक हार्मोन वाली कॉपर्टी, कॉपर्टी जैसा काम करती है, बेसिकली बच्चा नहीं होने देगी, साथ में इसके अंदर हार्मोन होता है, तो जो आप ओरल टैबलेट खा रहे हो उससे कहीं ज़्यादा लो डोज में ये यूट्रस के अंदर लग जाती है, सिस्टम के अंदर, बॉडी के अंदर एब्जॉर्ब होती है, धीरे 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 2-3 महीने के अंदर आपका पीरियड बंद हो जाता है, हमेशा के लिए नहीं, जब तक ये अंदर लगी रहेगी, तो आपका पेन कम हो जाएगा, आपका जो endometrium lining है वो सूख जाएगी, तो इसका काफ़ी अच्छा रिजल्ट हो सकता है। अब आते हैं surgery पे। यूट्रस ना निकालें तो और क्या करें? अगर आपको अंदर एडहीजन्स बन गए हैं, adenomyosis की बात नहीं कर रही हूँ, अगर आपको बाहर एडहीजन्स बन गए, adenomyosis का कोई treatment नहीं है बिना यूट्रस निकाले। अगर आप बात करें उन लेडीज़ की जिनको endometriosis है, एडहीजन्स बने हैं, पेन हो रहा है, चॉकलेट सिस्ट बन गई है, उसमें surgery करके, अभी मैंने लेटली एक पेशेंट का कराया, अनमैरिड है, she is around 30, उसकी दूसरी surgery है, 10 साल पहले भी उसको सेम surgery हुई थी, उसको adenomyosis तो है, पेन होता है, यूट्रस बहुत हैवी है, बट अभी उसकी शादी भी नहीं हुई है, तो अभी हमने उसको इतना रिलीफ दे दिया कि भाई उसकी चॉकलेट सिस्ट रिमूव कर दी, उसकी ओवरी बचा ली, जिससे आगे जाके शादी करके वो बच्चा कर सके। बट इसमें ओवरीज डैमेज होनी शुरू हो जाती है, तो बार बार पेन बहुत हो तो आप ये surgery कर सकते हैं। इसको बोलते हैं लैप्रोस्कोपिक एडहेजोलाइसिस, लैप्रोस्कोपिक मैनेजमेंट, जिसको कि मिनिमल इन्वेजिव surgery की तरह से भी आप लोग जानते हैं। अब अगर बात करें यूट्रस की surgery की, तो यूट्रस की surgery के अंदर पहले जो ट्रीटमेंट्स आते थे, जिनको ज़्यादा ब्लीडिंग होती है, अब अंदर गर्म मशीन डाल के पूरे एंडोमेट्रियम को सुखा देते थे, उसको जला देते थे, लेकिन वो इतना रिजल्ट इतना अच्छा नहीं है उसका। एक और तरह का treatment होता है जो कि रेडियोलॉजिस्ट करते हैं, यानी कि जो यूट्राइन आर्टरी, जो ब्लड सप्लाई आपकी यूट्रस को मिलती है, उसी को हम खत्म कर दें, उसके अंदर एम्बोलस डाल दें, उसको बोलते हैं यूट्राइन आर्टरी एम्बोलाइजेशन, जो कि बहुत फेमस नहीं है क्योंकि इसके रिजल्ट्स इतने अच्छे नहीं हैं। मोर ओवर अगर रिजल्ट्स अच्छे हैं भी तो ये उन लोगों में कर सकते हैं जिनमें कि आगे बच्चा नहीं चाहिए। जिनको आगे बच्चा नहीं चाहिए, वो अगर यूट्रस नहीं निकलवाना चाहते कि भाई हमको मेजर surgery नहीं करानी, हमको सिर्फ सिर्फ एम्बोलाइजेशन कराना है, तो आप रेडियो जो रेडियोलॉजी डिपार्टमेंट होता है उसमें जाके पता कर सकते हैं, वो ये treatment करते हैं। And last but not the least hysterectomy, यानी कि यूट्रस निकालना ही इसका मेन इलाज है। तो adenomyosis के पेशेंट्स हताश ना हो, आप अकेले नहीं हैं, बहुत सारे लोग हैं जिनको ये प्रॉब्लम है और उनको पता नहीं चलता, या तो वो अपने सिम्टम्स इग्नोर करते हैं या फिर उनको लगता है कि नहीं यूट्रस कौन निकलवाएगा, doctor के पास अभी नहीं जाएंगे, बाद में जाएंगे, तो वो अपनी पूरी लाइफ ऐसे ख़राब कर देते हैं। तो आपके लिए बहुत सारे ट्रीटमेंट्स अवेलेबल हैं।
आइए doctor के पास, आप खुद क्या कर सकते हैं? बीमारी तो भगवान ने आपको दे दी, आप खुद अपनी डाइट चेंज कर सकते हैं जिससे कि आपकी बॉडी के अंदर ज़्यादा एसिडिटी ना बने। मैंने आपको पहले भी वीडियोस में बताया कि अगर आप डाइट सही रखेंगे तो आपका एसिडिटी कम रहेगी, आपको पेन कम होगा और शायद मेंस्ट्रुअल पेन में आपको फ़ायदा हो। अगर आपको surgery करानी है तो हमारा हॉस्पिटल आपके लिए खुला है। लोग बाहर से भी आते हैं, India के बाहर से भी हमारे पास आते हैं, ऑल ओवर India के भी लोग हमारे पास आते हैं। ट्वेंटी फोर आवर्स सर्विस आपको मिलेगी। हम लोग दो डॉक्टर्स हैं, हमारा पूरा गायनी डिपार्टमेंट है। आप मेरे को जो ये नंबर मैं हमेशा बताती हूँ, इस नंबर पर व्हाट्सएप करके पूछ सकते हैं मैं कब अवेलेबल हूँ। यहाँ पर हर तरह की सर्जरीज होती हैं। डाइट के साथ साथ पेन मैनेजमेंट के लिए अगर आपको नहीं फर्क पड़ रहा तो डेफिनेटली doctor को दिखाइए। हार्मोन्स अपने आप नहीं लेने, साथ में अपना स्ट्रेस कम रखिए। जितना टेंशन करोगे उतना पेन बढ़ेगा, उतनी बीमारी बढ़ेगी। And last but not the least, आप अपनी गायनिक से रेगुलरली चेकअप कराएं, क्योंकि ये बीमारी ज़िंदगी भर रहने वाली है। जब तक आपकी ओवरी नहीं निकलेगी, आपके हार्मोन्स खत्म नहीं होंगे, ये बीमारी रहेगी। तो प्लीज़ ये ना सोचे कि एक बार treatment हो गया मैं बिल्कुल ठीक हूँ। आप अपने रेगुलर हेल्थ चेकअप्स जरूर कराते रहिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर करिएगा। मेरे को मेरे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से फॉलो कर सकते हैं। आप मेरे से डायरेक्ट कंसल्टेशन के लिए इसी नंबर पे व्हाट्सएप करें, कॉल ना करें, साइलेंट नंबर है। या फिर आप मेरी वेबसाइट पर जाके कंसल्टेशन बुक कराएं। वहाँ पर पेमेंट करने के बाद आपको एक दो दिन के अंदर अपॉइंटमेंट मिल जाएगा, लेकिन आपको उस पेमेंट का स्क्रीनशॉट हमको भेजना पड़ेगा इस नंबर पे, जिससे हमको पता चले कि आपने वेबसाइट पे जाके पेमेंट करा है। Thank you very much.